शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप जानते हो कि पंजाब स्कूल शिक्षा विभाग के द्वारा पैस के पेपर लिए जा रहे हैं। तो बच्चों, आज हम अपने इस वीडियो के द्वारा कक्षा पांचवी विषय हिंदी कार्यपत्रिका दो हल करेंगे। तो बच्चों, ये कार्यपत्रिका आपके सामने है। तो कार्यपत्रिका का पहला प्रश्न है, बालक ने विद्यासागर से क्या मांगा? पहला विकल्प खाना, दूसरा विकल्प फल, तीसरा विकल्प पैसे, चौथा विकल्प कपड़े। हाँ जी तो बच्चों, बालक ने विद्यासागर से क्या मांगा था? पैसे मांगे थे। तीसरा विकल्प बिल्कुल ठीक उत्तर है। दूसरा प्रश्न, विद्यासागर ने बालक को कितने रुपए दिए? पहला विकल्प दस, दूसरा विकल्प पांच, तीसरा विकल्प आठ, चौथा विकल्प एक। हाँ जी तो बच्चों, विद्यासागर ने बालक को एक रुपया दिया था। तीसरा प्रश्न, माता पिता द्वारा मिले रुपयों का आप क्या करते हैं? हाँ जी बच्चों, बताओ। बहुत अच्छा है ये क्वेश्चन। अगर आपके माता पिता आपको कुछ रुपए देते हैं तो आप क्या करोगे? हाँ जी बच्चों, अगर माता पिता के द्वारा आपको कुछ रुपए मिलते हैं तो उस रुपए से आप कॉपियां खरीद कर अपनी पढ़ाई करोगे। ठीक है बच्चों। चौथा प्रश्न, युवक ने विद्यासागर को अपनी दुकान पर क्यों बुलाया? पहला विकल्प चाय पीने के लिए, दूसरा विकल्प आशीर्वाद पाने के लिए, तीसरा विकल्प पैसे मांगने के लिए, चौथा विकल्प लड़ने के लिए। हाँ जी तो बच्चों, युवक ने विद्यासागर को अपनी दुकान पर क्यों बुलाया था? हाँ जी, आशीर्वाद पाने के लिए बुलाया था। दूसरा विकल्प बिल्कुल ठीक उत्तर है। पांचवा प्रश्न, बालक ने एक रुपए का क्या किया? पहला विकल्प खाना खाया, दूसरा विकल्प मेला देखा, तीसरा विकल्प खिलौना खरीदा, चौथा विकल्प फलों की रेहड़ी लगाई। हाँ जी तो बच्चों, बालक ने एक रुपए का क्या किया था? हाँ जी, फलों की रेहड़ी लगाई थी। चौथा विकल्प बिल्कुल ठीक उत्तर है। छठा प्रश्न, बालक को एक रुपया किसने दिया? हाँ जी तो बच्चों, बालक को एक रुपया किसने दिया था? हाँ जी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी ने बालक को एक रुपया दिया था और वही एक रुपये से उसने फलों की रेहड़ी लगानी शुरू की थी। सातवां प्रश्न, यदि मैं तुम्हें एक पैसे के स्थान पर एक रुपया दूं तो तुम क्या करोगे? बच्चों, यह वाक्य किसने किससे कहे थे? हाँ जी, आप जानते ही हो, हमने पाठ्य पढ़ा है। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने यह शब्द बालक को कहे थे। आठवां प्रश्न, सही गलत का निशान लगाएं। पहला है, मैं भीख नहीं मांगूंगा। हाँ जी बच्चों, ये शब्द बालक ने कहे थे और ये बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि बालक ने ये कहा था कि मैं भीख नहीं मांगूंगा, कोई काम करूंगा।
दूसरा है, बालक ने दस रुपए मांगे। हाँ जी बच्चों, तो बालक ने दस रुपए मांगे थे। नहीं, ये गलत है, बालक ने एक रुपया मांगा था। ठीक है बच्चों। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, आज जो हमने ये अपनी कार्यपत्रिका दो के पहले आठ प्रश्न किए हैं, ये सभी प्रश्न आपने अपनी कॉपी पर अच्छे से नोट करने हैं और इन्हें अच्छे से याद भी करना है। धन्यवाद मेरे प्यारे बच्चों।